हेलो फ्रेंड्स, मैं भारती आप सभी का अपने चैनल पर स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे sleeves design और ये देखिएगा 36 साइज़ के अकॉर्डिंग मैं इस sleeves design को तैयार कर रही हूँ और यहाँ से हम सबसे पहले कपड़े को बिल्कुल सीधा करेंगे एक लाइन के साथ ड्रॉ करके। तो ऊपर से हमें इस तरीके से कपड़े को सीधा कर लेना है और अब हम लेंथ लेंगे। तो तैयार लेंथ हमें नौ इंच रखना है, वन इंच मैंने यहाँ पे प्लस करके लिया है, टोटल दस इंच में लंबाई लेना है। तो जितना भी आपको तैयार लेंथ चाहिए स्लीव्स में उसमें वन इंच प्लस करके लीजिएगा और यहाँ से आप मार्किंग कर लें इस तरीके से। अब इसके साइड से हमें देखिए डेढ़ इंच छोड़ना है, सिलाई मार्जिन का रहेगा ये। और हमें डाउन यहाँ से साढ़े तीन इंच करना है। और कपड़े की चौड़ाई हमें नौ इंच रखनी है थर्टी सिक्स साइज़ के अकॉर्डिंग। और अब हम यहाँ से देखिए इस तरीके से मार्किंग को कर लेना है। तो एक तिरछी मार्किंग करेंगे यहाँ से हमें और यहाँ से हम स्लीव्स का डिज़ाइन इस तरीके से शेप दे देंगे। तो ये हमारे स्लीव्स का मार्किंग हो चुका है और अब हम नीचे से देखिए यहाँ पे इसकी चौड़ाई रखेंगे पाँच इंच, डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन रखेंगे और यहाँ से देखिए हमें सबसे पहले लाइन को मिलाना है। तो दोनों ही लाइन को हम इस तरीके से मिला लेंगे और अब हम यहाँ से इसकी कटिंग करेंगे। तो ये देखिएगा इस तरीके से आपको कट कर लेना है। और यहाँ पे हमारा अस्तर पर कटिंग हो चुका है। फ्रंट से हम यहाँ पे इस तरीके से हाफ़ इंच और डाउन करेंगे, लेकिन इस जगह पे अभी हम नहीं कट करेंगे। इसे तैयार करने के बाद हम यहाँ से हाफ़ इंच इसके फ्रंट की कटिंग करेंगे। और यहाँ से हमें देखिए मेन फैब्रिक के साथ हाफ़ इंच एक्स्ट्रा कपड़े को रखते हुए कट करना है। और अब हम डिज़ाइन को तैयार करने के लिए पेपर पेस्टिंग लेंगे। इस तरीके से हमें पेपर पेस्टिंग को लेना है और नीचे से सबसे पहले आप एक लाइन को ड्रॉ करके सीधा कर लें। और यहाँ से हमें डिज़ाइन को साढ़े तीन इंच पे रखना है। तो साढ़े तीन इंच पे हमें इस तरीके से गोलाई लगाते हुए यहाँ से देखिए एक निशान से दूसरे निशान तक हम इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। राउंड शेप देते हुए हम एक इंच बाहर की ओर से भी हम मार्किंग करेंगे। तो बाहर की ओर से हमारी मार्किंग हो चुकी है। अब यहाँ से हमें देखिए एक इंच एक्स्ट्रा नीचे से बढ़ाना है। तो एक इंच एक्स्ट्रा हम नीचे से बढ़ा लेंगे और यहाँ से हम हमें इसे फोल्ड करके इस तरीके से हमें यहाँ पे देखिए इसका सेंटर पॉइंट बना लेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। और अब हम यहाँ से देखिए बाहर वाले लाइन की ओर से कट करने के बाद अब हम यहाँ अंदर वाले लाइन से भी कट कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारा डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है और यहाँ से अब हम देखिए पेपर पेस्टिंग को इस तरीके से अस्तर के साथ सबसे पहले हम अटैच कर लेंगे। तो अच्छे से आप सेंटर से इसको अटैच कर ले सबसे पहले पिन से, उसके बाद आप यहाँ से देखिए अस्तर को हम इस तरीके से अटैच करेंगे। पेपर पेस्टिंग के साथ हमें एक सिलाई लगाकर इसे कंप्लीट अटैच कर लेना है ताकि ये अच्छे से फिक्स हो जाए।
और अब हम यहाँ से देखिए इसे मेन फैब्रिक के साथ इस तरीके से ऊपर की ओर रखेंगे। मेन फैब्रिक हमारा सीधा रहेगा और यहाँ से अब हम अंदर वाले लाइन से सिलाई से इसे कंप्लीट करेंगे। तो अब हमारा देखिए ये सिलाई पेपर पेस्टिंग पे बिल्कुल नहीं है, इससे चिपकाते हुए हमें एक कॉर्नर से सिलाई लगाकर इसे कंप्लीट करना है। तो ये हमारी सिलाई लग चुकी है और अब हम यहाँ से देखिए इसको कट कर लेंगे, धागे को अच्छे से कट कर लेंगे। और अब यहाँ से हमें इसका देखिए इस तरीके से हमें गोल राउंड शेप में इसको कटिंग करना है। तो सिलाई मार्जिन का आप कपड़ा यहाँ पे देखिए हाफ़ इंच तक में आप रख सकते हैं यहाँ पे कपड़े को। उसके बाद आप बाकी सारे एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लें और इसमें हम छोटे छोटे कट्स बना लेंगे। कट्स लगाने से हमें जब इसे अंदर की ओर फोल्ड करेंगे तो ये काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आएगी इस डिज़ाइन की। तो ये हमारी डिज़ाइन पलट कर मैंने इसे सीधा कर लिया है और यहाँ से अब हम इसके चारों ही साइड इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे स्लिप्स पे। अस्तर को हम मेन फैब्रिक के साथ अटैच करेंगे। नीचे से भी हमें सिलाई लगाकर इस तरीके से इसको अटैच कर लेना है और यहाँ से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमें कट कर लेना है और यहाँ से अब देखिए हमें राउंड शेप जो डिज़ाइन था उसके ऊपर हमें इस तरीके से लेस से इसे कवर करना है। इस तरीके से आपको घुमाते हुए लेस से इसको कवर कर लेना अच्छे तरीके से। ये बिल्कुल प्लेन लेस है और यहाँ से हमें अच्छे से फिनिशिंग देना है इसको। अब यहाँ से हम एक्स्ट्रा लेस को कट कर लेंगे और यहाँ थोड़ा सा कट करके हम रखेंगे फोल्ड जो करना है हमें उसके लिए। और अब हम इसे अंदर के ओर देखिए इस तरीके से फिनिशिंग देते हुए इसे हम डबल सिलाई से कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमारी डबल सिलाई से हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अच्छे से सिलाई लग जाने के बाद हम धागे को कट कर लेंगे, धागे को अच्छे से कट कर लेंगे और उसके बाद हम यहाँ डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी लेंगे और उसके बाद इसको हम देखिए इस तरीके से नीचे से इसको फिनिशिंग देंगे। तो यहाँ पे आप हाफ़ इंच सिलाई मार्जिन को रखते हुए इस तरीके से सिलाई लगा लें अच्छे से।
अच्छे से सिलाई लग जाने के बाद अब हम इसे खोलकर एक सिलाई हमारे बाहर वाले कपड़े पे रहेगा, इस तरीके से फिनिशिंग देंगे सिलाई की। और अब हम इसे अंदर की ओर भी फोल्ड कर लेंगे। तो ये देखिएगा, अंदर की ओर फोल्ड करके मैंने इसे सिलाई से कंप्लीट कर लिया है। और यहाँ से अब हम देखिए इस तरीके से इस लेस को यहाँ से अटैच करेंगे। अच्छे से हमें फिनिशिंग देते हुए यहाँ से सेट करना है। तो देखिएगा, नीचे से हम यहाँ पे हाफ़ इंच कपड़े को छोड़ते हुए इस लेस को हम अटैच करेंगे। तो एक सिलाई से हम मैंने इसे अटैच कर लिया है और यह स्लीव्स बन, डिज़ाइन बनकर हमारा तैयार हो चुका है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का।